Idioms and phrases day fourteenth. Dear, आज idioms and phrases का ये फोर्टीन्थ डे है। आपको पता है ये idioms and phrases प्रत्येक एग्जाम, अगर आपके सिलेबस में English है तो idioms and phrases जरूर पूछे जाते हैं। याद करना बहुत मुश्किल होता है, लेकिन हम जिस Never Forgetting Technique से आपको idioms and phrases याद करा रहे हैं, इसका नाम यह नेवर फॉरगेटिंग, आप कभी नहीं भूलोगे। तो चलते हैं और आज की अपनी idioms and phrases को भी हम लर्न करते हैं। अगर आपने इसके पहले की वीडियोस को नहीं देखा है तो प्लेलिस्ट में जाइए, चैनल पर है, आप वहां से देख लीजिए। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप वहां से भी देख सकते हो। आज की जो हमारी पहले इडियम है, क्लोज फिस्टेड है। क्लोज का मतलब होता है बंद और फिस्ट का मतलब होता है मुट्ठी। अगर किसी की मुट्ठी बंद है तो इसमें कुछ भी लिया होगा तो वो नहीं निकलेगा ना। और अगर मैं आपसे कहूं कि वो इंसान इसमें पैसे, मुट्ठी है, हाथ है, पैसे पकड़ने के लिए हाथ होता है, और अगर हाथ में पैसा और पैसे मुट्ठी बंद कर ले तो वो पैसा निकलने वाला नहीं है। यानी अगर किसी इंसान के जेब से, हाथ से पैसा नहीं निकल रहा है, ऐसे इंसान को ही हमारे सोसाइटी में कंजूस कहा जाता है। या समझ लो कि कोई इंसान है जो कहीं पे गया है और वहां मुट्ठी बांध करके बिल्कुल खड़ा है, मुट्ठी बंद करके खड़ा है, मुट्ठी बंद किया हुआ है, यानी हाथ खोल ही नहीं रहा है, तो क्या वो कोई चीज को लेगा? नहीं। वो कोई चीज को नहीं लेगा तो उसका पैसा खर्च होगा नहीं। इसीलिए ऐसे इंसान को कहा जाएगा कंजूस। अंग्रेजी में कहेंगे अ माइजर मैन। कुछ खुद से रिलेट करिएगा, आ जाएगी, मैं पूरा कर दिया, समझा दिया। Next idiom is castles in the air. Castle का मतलब होता है महल, इन द एयर हवा में महल, हवा में महल तो हवाई महल। हवाई महल को ही हम लोग कहावत में कहते हैं हवाई किला बनाना, यानी हवा में महल बनाना। आप मुझे बताओ कि कैस्टल्स इन द एयर, हवा में महल हो सकता है?
नहीं हो सकता है ना। और जब हवा में महल नहीं हो सकता है और कोई ऐसी चीजें कर रहा है तो ये सिर्फ और सिर्फ कल्पना में हो सकता है, इमेजिनेशन में हो सकता है बस। तो ऐसा इंसान जो इमेजिनेशन में खोया हुआ है, जो इमेजिनेशन में मस्त है, उसे ही कहा जाएगा कि भैया कैस्टल्स इन द एयर। वो क्या कर रहा है? He is making castles in the air. वो हवाई किले बना रहा है, यानी काल्पनिक आनंद ले रहा है वो। इसी को इंग्लिश में कहेंगे हैव अनरियलिस्टिक आइडियाज या फिर day dreams. Next idiom is at the eleventh hour, ग्यारहवें घंटे। ग्यारहवां घंटा एक दिन में, दिन में, पूरे दिन की बात नहीं कर रहा हूं मैं, रात दिन रात मिला नहीं रहा हूं, दिन में, एक दिन में कितने घंटे? चौबीस घंटे पूरे दिन रात की। लेकिन दिन दिन में की मैं बात करूं तो दिन में सिर्फ बारह घंटे, रात में बारह घंटे, तब मिला के चौबीस घंटे, तो दिन में बारह घंटे। और उन बारह घंटों में अगर मैं बोलूं कि ग्यारहवें घंटे में, एट द इलेवेंथ आवर, ग्यारहवें घंटे में मिलूंगा, तो क्या कर रहा हूं मैं? बारह तो घंटे ही हुआ और बारह घंटे में ग्यारहवें घंटे में मिलूंगा तो अंतिम समय पे ही तो मिलूंगा। हाँ, तो इसीलिए एट द इलेवेंथ आवर मतलब अंतिम समय में, at the last moment. Bad blood, bad blood यानी कि खून जो है, ब्लड जो है वो बुरा है। अगर हमारा खून बैड बन हो जाए तो क्या हमारी बॉडी को सपोर्ट करेगा? हमारी बॉडी को नुकसान पहुंचाएगा, और नुकसान पहुंचाने वाला हमारा शत्रु होता है। इसलिए बैड ब्लड मतलब bitter relations, enmity. Be in the driving seat, driving seat पर होना। अगर कोई इंसान ड्राइविंग सीट पर बी होना, in the driving seat, driving seat पर है, इसका मतलब है कि पूरी गाड़ी की जिम्मेदारी उसके हाथों में है। तो जो इंसान सारी जिम्मेदारियों का भार उठाता होगा उसे ही कहा जाता है कि भैया he is in the driving seat, वो सारी जिम्मेदारी का भार उठा रहा है। बियरिंग ऑल रिस्पॉन्सिबिलिटीज, सारी जिम्मेदारी का भार उठाना। अच्छा, ड्राइविंग सीट पे कोई बैठ गया है तो उस गाड़ी में जितने भी लोग हैं, गाड़ी सबकी जिम्मेदारी तो उस ड्राइवर की ही होगी ना। तो ड्राइविंग सीट का मतलब कोई बैठेगा तो जिम्मेदार होगा, इसीलिए। डियर, आई होप कि आपको आज की ये पांचों इडियम समझ में आई हुई है। तो मिलेंगे हम लोग नेक्स्ट डे नई पांच idioms के साथ में। तब तक के लिए अपना ख्याल रखना, बाय बाय। आपको लगता है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो, नहीं तो कोई बात नहीं।